अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल्ला तारिक। आज जो हम एल्गोरिथम देखेंगे वो है K नियरेस्ट नेबर, KNN। आज हम देखेंगे what is KNN, its working, when to use and role of K. KNN KNN basically क्या है? KNN एक सुपरवाइज मशीन लर्निंग एल्गोरिथम है। सुपरवाइज लर्निंग जैसे कि आपको पहले भी बता दिया गया है, इसको एक थोड़ा एक बार और थोड़ा सा देख लेते हैं सिंपल वर्ड्स में। सुपरवाइज एल्गोरिथम या सुपरवाइज लर्निंग वो होती है, सुपरवाइज लर्निंग बेसिकली वो होती है जिसके अंदर आपको लेबल्स मींस आउटपुट पहले से पता होती है, यानी कि जो आपके पास इनपुट आ रही है उसके साथ साथ आपको आउटपुट भी पता है, मींस जो आपके पास क्लासेस मौजूद हैं इस वक्त उसकी आपको आउटपुट भी पता है। अगर मैं एक एग्जांपल देता हूँ तो let's see कि हमारे पास तीन क्लासेस हैं, सर्कल की है, स्क्वायर की है, ट्रायंगल की है। तो इनके लेबल्स जो हैं सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल, ये हमें पहले से मालूम होंगे। और उसके बाद जब भी कोई नया डाटा हमारे पास आएगा हम देखते हुए उसको कोई भी क्लास असाइन कर देंगे, उसको उस क्लास में रख देंगे। अगर हमारे पास ट्रायंगल का डाटा आया है तो हम उसके ऊपर अपना KNN algorithm perform करेंगे और उसके बाद जो रिजल्ट आएगा उस क्लास से हम उसको असाइन कर देंगे, वो वाला लेबल हम उसे दे देंगे। उसके बाद हमारे पास जो है रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन, दो प्रॉब्लम्स होती हैं। KNN basically regression के लिए भी यूज होता है, लेकिन इसको प्राइमरीली हम यूज करते हैं क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स के लिए, यानी कि कोई लेबल क्लासीफाई कर देना, उसको कोई क्लास दे देना, उसको बता देना कि ये किस क्लास से बिलोंग करता है। KNN के अंदर हम मुख्तलिफ डिस्टेंस यूज कर सकते हैं। KNN जो है बेस करता है डिस्टेंस के ऊपर। आप जो उसको K की वैल्यू रखते हो वो उससे जो भी डाटा पॉइंट आता है उसके करीब जितने भी डाटा होते हैं उनसे उनका डिस्टेंस लेता है, फिर वो देखता है कि K की वैल्यू क्या है, K की वैल्यू के मुताबिक जो उसके नियरेस्ट जो K की वैल्यू होती है वो वाले जो है वो डाटा पॉइंट्स लेता है, वो वाले नेबर्स लेता है और फिर उन नेबर्स को देखते हुए उसको क्लास असाइन कर देता है। हम इसके अंदर यूक्लिडियन डिस्टेंस को यूज़ करेंगे, लेकिन आप इसके अंदर कोई भी डिस्टेंस यूज़ कर सकते हैं, मैनहट्टन डिस्टेंस या कोई भी और भी। उसके बाद ये डिस्टेंस लेगा, आपने जो भी टेक्निक लगाई है डिस्टेंस लेगा, उसके बाद देखेगा सबसे कम डिस्टेंस कितना बन रहा है, किसके साथ बन रहा है, के की वैल्यू देखेगा, उतने नेबर पॉइंट्स लेगा और then label को क्लासीफाई कर देगा। जैसे कि हम एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास दो क्लासेस हैं, class A, class B. Class A है स्टार की और क्लास बी है हमारे पास ट्रायंगल की। अब ये जो है हमारे पास जो ये जो बना हुआ है ये क्वेश्चन मार्क, ये हमारे पास एक नया डाटा पॉइंट आया। हम एज्यूम करते हैं कि सबसे पहले हमने k की जो वैल्यू रखी है ना वो तीन रखी है। K मतलब कि हम उसके जो नियरेस्ट नेबर देखेंगे वो तीन देखेंगे। यहाँ पे पॉइंट है तो हम क्या करेंगे, सबके साथ डिस्टेंस लेंगे, देखेंगे कि नियरेस्ट डिस्टेंस किसका बन रहा है। नियरेस्ट डिस्टेंस एक इसका बन रहा है, एक इसका बन रहा है और एक इसका बन रहा है।
तो अब तीन ये जो नेबर्स आए हैं, अब इनमें से दो जो हैं वो ट्रायंगल के हैं, एक है स्टार का। मींस इसको अगर हमने के इक्वल थ्री रखा है तो ये जो नया हमारे पास डाटा पॉइंट आया है ये बिलोंग करेगा ट्रायंगल से, क्योंकि ट्रायंगल के दो पॉइंट्स हैं और स्टार का एक। लेट अज्यूम कि हमारे पास के इक्वल सेवन है, तो इस बेस में क्या होगा, इस केस में ये होगा कि हमारे पास जो स्टार की वैल्यूज हैं वो चार आ जाएंगी और ट्रायंगल की वैल्यू थ्री आ जाएंगी। मींस के के को अगर हमने थ्री रखा तो उसके पास दो ट्रायंगल वन स्टार आया, के इक्वल सेवन किया तो फोर स्टार और थ्री ट्रायंगल्स आए। मींस के दोनों केस में, एक केस में ट्रायंगल की मेजोरिटी है, एक में स्टार की मेजोरिटी है। अब इससे हमारे पास क्वेश्चन उठता है कि हम फिर के की वैल्यू किस तरह से सिलेक्ट करें कि हमारे पास एक्यूरेसी ज़्यादा आए और एरर आने के चांस, जो एरर रेट हो वो कम हो। इसकी बात हम आगे जाके करेंगे कि के की वैल्यू कैसे हम सिलेक्ट कर सकते हैं, के की वैल्यू किन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। इसके बाद अब इसको और अच्छे से हम समझने के लिए ये देखते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं ताकि हमें इसकी और वर्किंग और डीपली समझ आ जाए। Let's see कि हमारे पास एक बोतल कंपनी की एग्जांपल है। हम कहते हैं कि एक कंपनी है जो बोतल्स बनाती है, उसने मुख्तलिफ बोतल्स बनाई जिसके अंदर दो एट्रीब्यूट्स हैं, जिस एट्रीब्यूट्स की वैल्यूज़ देखते हुए ना वो क्लासीफाई करता है कि ये जो बॉटल बनी है ये बैड है कि गुड है। जैसे कि अभी हम देखते हैं कि हमारे पास चार डाटा सेट हैं, यानी कि चार पॉइंट्स हैं, वन टू थ्री फोर, जिसके अंदर उसके जो दो एट्रीब्यूट्स हैं वो उनका नेम है एक्स और वाई। एक, एक में एक्स की वैल्यू फाइव है, एक में सेवन, एक में थ्री है, एक में वाई की थ्री है, एक में एक्स की टू है, एक में वाई की थ्री है। मीन्स कि ये जो टेबल बना हुआ है इसके अंदर, और साथ ही इसकी आउटपुट जो रिजल्ट है वो लेबल यानी कि वो भी दिया गया है। फर्स्ट वन वाले डाटा पॉइंट में रिजल्ट बैड है, टू वाले में गुड है, थ्री वाले में गुड है, फोर वाले में बैड है। अब हम देखते हैं कि इस कंपनी ने एक और बॉटल बनाई है, अब उसको हमने देखना है कि वो गुड है या बैड है, वो किस क्लास से बिलोंग करती है। तो हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे कि ये जो उसके एट्रीब्यूट्स हैं, जो इनकी वैल्यूज हैं, उन सब का जितने भी डाटा पॉइंट्स अवेलेबल हैं डिस्टेंस लेंगे हम, यूक्लिडियन डिस्टेंस लेंगे, और फिर जो, जो हमने के की वैल्यू है, let's assume के के की वैल्यू हमने थ्री ली है, डिस्टेंस लेने के बाद जो तीन नियरेस्ट डिस्टेंस आ रहे होंगे इस डाटा सेट में, जिनका उससे सबसे कम डिस्टेंस होगा, वो सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद उसको क्लासीफाई करेंगे एक हम लेबल। जैसे कि हम कहते हैं कि जो हमारे पास न्यू वैल्यू आई है ना, जैसे कि ये देखें अब जो नया प्रोडक्ट बना है उसमें एक्स की वैल्यू है वन और वाई की वैल्यू है फोर। हमने इसका डिस्टेंस लिया चारों डाटा पॉइंट से और हमने देखा कि जो भी डिस्टेंस आया उसके बाद हमने देखा जो टॉप थ्री डिस्टेंस बन रहे हैं, मिनिमम थ्री डिस्टेंस बन रहे हैं, वो लेट्स बनते हैं टू थ्री एंड फोर, यानी कि टू थ्री और फोर। अब हम देख रहे हैं कि टू वाले की भी रिजल्ट गुड है, थ्री वाले का भी गुड है, लेकिन फोर वाले का बैड है। मींस के दो हमारे पास गुड है, एक बैड है, मेजोरिटी गुड की है, तो जो नई प्रोडक्ट आई है वो क्लासीफाई हुई है गुड से। अब आपको पता चला कि KNN कैसे काम कर रहा है। KNN में आपके पास डाटा जो आता है, इनपुट आपके पास अवेलेबल होती है, आप उसके बाद क्या करते हो, आप उसको क्लासीफाई करते हो, आप नेबर्स देते हो, नियरेस्ट नेबर मींस के के की वैल्यू रखते हो और वो उसके नियरेस्ट नेबर देखता है और उसको उस क्लास में रख देता है। लेकिन let's assume कि हमारे पास यहाँ दो क्लासेस हैं और हम के की वैल्यू रख देते हैं टू, ठीक हो गया। के की वैल्यू अगर हमने टू रख दिया है, मीन्स कि अगर हमने टू रख दिया और हम अज्यूम करते हैं कि नई प्रोडक्ट आई उसमें एक पॉइंट आ जाता है बैड, एक पॉइंट आ जाता है गुड, तो अब हम कौन सी इसको क्लास साइन करेंगे, बैड वाली या गुड वाली? यानी कि यहाँ पे हमारे पास हमारे पास कंफ्यूजन है, यानी कि इधर के की वैल्यू जो हमने सेलेक्ट करनी है मोस्टली हम सेलेक्ट करते हैं ओड में, इवन में नहीं ओड में, ताकि हमारे पास क्लासीफाई हो सके, कोई मेजोरिटी में आ सके और कोई लेसर आ सके। लेकिन अगर हम सेलेक्ट कर लेते हैं के की वैल्यू ओड में, लेकिन हमारे पास जो क्लासेस हैं वो तीन हो जाती हैं। जैसे अब इधर मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक और रिजल्ट आ गया बैड गुड के अलावा नॉर्मल, और जब तीन मैंने नेबर सेलेक्ट किए और तीन नेबर में एक एक नेबर आ गया हर एक का, एक बैड का आ गया, एक गुड का आ गया, एक नॉर्मल का, तो इसमें भी ऑड वैल्यू नहीं काम करेगी। तो मीन्स इससे हमें पता चलता है कि जो हमने के की वैल्यू लेनी है वो डिपेंड कर रही है हमारे डाटा सेट के ऊपर। यानी हमने देखना है, पहले हमें अपने डाटा सेट का पता होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए उसके अंदर कितनी क्लासेस हैं। अगर उसके अंदर ऑड नंबर ऑफ क्लासेस हैं तो हम के की वैल्यू रखेंगे इवन, और अगर उसके अंदर इवन नंबर ऑफ क्लासेस हैं तो हम के की वैल्यू रखेंगे ऑड। इसके अलावा भी आप मुख्तलिफ तरीकों से के की वैल्यू चेक कर सकते हो, मीन्स के hit and trial method use कर सकते हो। हिट एंड ट्रायल मेथड में क्या होगा, आप कोई भी वैल्यू के की सिलेक्ट करोगे, देखोगे कि एक्यूरेसी किस पे ज़्यादा अच्छी आ रही है, वन रख के देखोगे, थ्री फाइव सेवन जो भी है। मोस्टली केसेस के अंदर हम जो के की वैल्यू है वो थ्री से लेके ट्वेंटी के दरमियान रखते हैं, और इसके अंदर हमारी वैल्यू जो है वो अच्छी आती है और जो एक्यूरेसी भी है वो भी अच्छी आती है। बाकी हिट एंड ट्रायल मेथड भी आप यूज़ कर सकते हो अगर आपको आपके डाटा सेट के बारे में नहीं पता। अगर आपको आपके डाटा सेट के बारे में पता है, क्लासेस का पता है, तो आप उस बेस के ऊपर के की वैल्यू डिसाइड करोगे। ये था आज का हमारा के एन एन का टॉपिक। इसके बाद जो है अगले लेक्चर में आपको नाइफ बाइस के बारे में बताया जाएगा।